आईफोन को सभी स्मार्टफोन में से सबसे तगड़ा फ़ोन माना जाता है। उसकी फीचर्स, उसकी कैमरा क्वालिटी, उसकी लगातार मिलती अपडेट्स के कारण लोग उसे पसंद करते हैं। इसके अलावा बहुत प्रीमियम लुक भी ये देता है, इस वजह से भी लोग इस फ़ोन को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। अब नया फ़ोन आईफोन लॉन्च कर चुका है iphone 13 के नाम से, परंतु ये फ़ोन इंडियन कंज्यूमर्स को नहीं भा रहा, लोग इसको कम पसंद कर रहे हैं। ऐसा क्यों है? आज इस वीडियो में हम यही जानने की कोशिश करेंगे कि ऐसा iphone 13 के साथ क्या हुआ कि लोग उसको पसंद नहीं कर रहे, उसकी बजाय iPhone 12 को लेना ज़्यादा पसंद करते हैं। आईफोन की बात अगर हम करते हैं तो आईफोन को सबसे अच्छा फ़ोन इसीलिए माना जाता है कि वो रेगुलर अपडेट सॉफ्टवेयर के थ्रू देता है और उनका हार्डवेयर भी कैपेबल होता है लंबे समय तक रन करने के लिए। उसके अलावा जो प्रीमियम लुक है वो एक अलग सिचुएशंस हैं। बट अगर हम iphone 13 की बात करते हैं तो जो लोगों के कमेंट्स, मैंने बहुत सारे लोगों के कमेंट्स यहाँ पे पढ़े और रियल में उनको जांचने की कोशिश की, उनको परखने की कोशिश की, उन्हीं के आधार पर मैं ये वीडियो आपके सामने लेके आ रहा हूँ। तो यहाँ पे कुछ खास अपडेट लोगों को iphone 13 के अंदर नहीं देखने को मिली iPhone 12 के मुकाबले। हाँ, आईफोन 10 और आईफोन 11 के मुकाबले हम कह सकते हैं काफ़ी ज़्यादा अपग्रेड है, बट iPhone 12 के मुकाबले अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे बहुत माइनस ही अपडेट्स ही आपको देखने को मिलती हैं। अगर हम प्राइस की बात करते हैं तो प्राइस वाइज इतनी अच्छी अपडेट्स आपको iphone 13 के अंदर देखने को नहीं मिलती जितना कि प्राइस हाइक किया गया है। अब यहाँ पे क्या लोगों को पसंद नहीं आया, जो मेजर कमेंट्स यहाँ पे दिखाई दिए उनमें सबसे ज़्यादा जो कमेंट्स थे वो यही नज़र आए, सेम टाइप की स्क्रीन है, वही लंबी चौड़ी नोच है, उसके अलावा स्पेसिफिकेशंस के अंदर कोई ख़ास इम्प्रूवमेंट है नहीं। आईफोन की जो बायोनिक चिप थी ए फोर्टीन वो काफ़ी अच्छी थी, बट अगर प्राइस की बात करें तो इन कंपैरिजन टू that यहाँ पे आपको 15 से तीस हज़ार रुपये का गैप सेल और बगैर सेल के अगर आप उसको ख़रीदते हैं इस तरह का देखने को आपको मिलता है। अब यहाँ पे अगर फ़ोन की बात करें तो सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट जो फ़ोन का है वो है स्क्रीन, क्योंकि उसी के थ्रू आप कोई भी मीडिया है या सारा दिन फ़ोन को देखते हैं। तो यहाँ पे आईफोन के अंदर हाई रिफ्रेश रेट नीचे iphone 13 के अंदर देखने को नहीं मिला। इसमें लोग काफ़ी नाराज़ हैं, जो बहुत सारे कमेंट्स वहाँ पे इसी तरह के दिखाई दिए कि जिसमें iphone 13 के अंदर ये कहा गया कि अच्छा होता एक 90 हर्ट्ज की या आप 120 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट उनको देखने को मिलती। अब स्पेसिफिकेशंस के अंदर कोई खास अंतर है नहीं। दूसरा, आईफोन के बारे में ये तो सभी को पता है कि ये यूज़र फ्रेंडली नहीं होते, क्योंकि बहुत सारी ऐप्स आम लोग जितने भी यूज़ करते हैं बहुत लिमिटेड हैं। अब कई लोग ये कहते हैं कि ऐप वहाँ पे हैं बट उनकी क्वालिटी देखिए, काम करने का क्वालिटी आप चेक कर सकते हैं। एंड्रॉयड से कुछ अच्छा एक्सपीरियंस मिलता है, फ्लूइडिटी मिलती है, अच्छा स्मूथ उसका ऑपरेटिंग सिस्टम है, बट ऐप्स की बात करें तो वहाँ पे इतना ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलता जितना प्राइस वाइज डिफरेंस है। एंड्रॉयड ऐप्स भी आज की डेट में बहुत अच्छा काम कर रही हैं, बहुत अच्छे फ़ोन्स वहाँ पे हैं इन कंपैरिजन टू अगर हम iphone 13 के देखें तो। इस वजह से भी लोगों के अंदर खासी नाराज़गी इसके अंदर दिखाई दी। अब सबसे बड़ी बात, आप फ़ोन लेते हैं तो उसके अंदर बैटरी अच्छी होनी चाहिए, बट आईफोन इस जगह पे भी फेल हो जाता है। बैटरी के अंदर आईफोन 12 के मुकाबले थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट है, बट अगर हम बात करें एंड्रॉयड के मुकाबले तो वहाँ पे इतनी अच्छी बैटरी लाइफ आपको देखने को नहीं मिलती। आज की डेट में जो वीवो, ओप्पो, वन प्लस, सैमसंग काफ़ी अच्छे प्रीमियम फ़ोन्स लॉन्च कर रहे हैं, in comparison to that iPhone 13 को लोग कम पसंद कर रहे हैं, क्योंकि वो सारी फीचर्स आपको वहाँ पे भी मिल रही हैं। यहाँ पे लेस फीचर्स iphone 13 के अंदर देखने को मिली। यही कारण था कि इस सेल के अंदर जो दिवाली सेल अभी गई है, बिग बिलियन डे सेल या आप अमेजन के ऊपर फेस्टिव सेल कह सकते हैं, उसके अंदर आईफोन 12 बहुत ज़्यादा बिका है इन कंपैरिजन टू iphone 13। लोग आईफोन 12 को बहुत ज़्यादा पसंद करें क्योंकि वहाँ पे प्राइस उनको काफ़ी सस्ता मिला। अब iphone 13 की बात करें तो सिर्फ लोगों को कमी ही नहीं, कुछ अच्छा इम्प्रूवमेंट भी उनको दिखाई दिया है, कुछ कुछ ही दिखाई दिया, ज़्यादा नहीं है। सिर्फ दो चीज़ें मुझे पॉजिटिव मिली जब मैंने हज़ारों कमेंट्स वहाँ पे स्टडी किए, लोगों के रिएक्शंस देखे डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट्स के ऊपर, तो मुझे जो कंक्लूजन वहाँ पे मैं निकाल पाया वहाँ पे सिर्फ दो पॉइंट नज़र आए। पहला था iphone 13 की बैटरी। बैटरी iphone 13 को ये नहीं कहा गया, किसी ने भी ये नहीं कहा कि iphone 13 की बैटरी बेस्ट है, बट लोगों ने ये कहा कि in comparison to iPhone 12 iPhone 13 की बैटरी लाइफ अच्छी है। दूसरा, वहां पे कैमरा के अंदर हल्की सी इंप्रूवमेंट दिखाई दी, उसको खास हम कह नहीं सकते, कोई खास इनोवेटिव नहीं है क्योंकि आप टैप करके कहीं से भी कर सकते हैं। मैं सिनेमैटिक मोड की बात कर रहा हूँ। वहाँ पे जो iphone 13 को लॉन्च किया गया तो उस टाइम पे बार-बार कहा गया कि ये सिनेमैटिक वीडियोज़ को रिकॉर्ड करता है। ऐसे आप ऐप्स बहुत सारी अवेलेबल हैं, फिल्मिक प्रो जैसे ऐप है, काफ़ी अच्छी ऐप है, वो इंस्टॉल करके वहाँ से भी ऐसे शॉर्ट्स आप ले सकते हैं। तो इतनी ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है। कई रिव्यूज़ भी मैंने यूट्यूब के ऊपर देखे हैं, वहाँ पे भी उतना इफेक्टिव वो दिखाई नहीं देता जितना उसको हाईलाइट किया गया। या यूँ कहें कि आईफोन 12 के मुकाबले iphone 13 की बात करते हैं, वहाँ पे इसको मेजर अपडेट के बारे में दिखाया गया, तो इतनी ज़्यादा मेजर अपडेट सिर्फ एक इस पॉइंट को नहीं मानी जा सकती। इसी वजह से कई लोगों ने तो iphone 13 को सफ़ेद हाथी भी कहा। अब ये सफ़ेद हाथी है या नहीं है उसके बारे में आप नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर लिखें, अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दें कि अगर आपको iphone 13 खरीदने का मौका मिले और एक iPhone 12 खरीदने का मौका मिले तो आप किसे खरीदना चाहेंगे। यहाँ पे अभी प्रेजेंटली अगर सेल की बात करें तो iPhone 12 भी अवेलेबल है, iphone 13 भी अवेलेबल है। आप किसे खरीदना चाहेंगे यहाँ पे वो आप नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर लिख सकते हैं। और दूसरा ये भी बताएं कि आप आईफोन को पसंद करते हैं या एंड्रॉयड के अंदर रहना ज़्यादा सूटेबल लगता है। आपकी क्या राय है, आप कौन सा फ़ोन इस्तेमाल कर रहे हैं, क्या आईफोन आपका ड्रीम फ़ोन है, तो इसके बारे में भी ज़रूर बताएं। वह लोग बहुत वेट करते हैं, एक्सपेक्टेशंस रखते हैं आईफोन जब लॉन्च होता है, और कुछ ऐसी ही उम्मीदें वहाँ पे मुझे नज़र आई जो कमेंट्स के अंदर थी। मैं सारे कमेंट्स तो यहाँ पे मैं जितने भी पॉइंट्स आपको डिस्कस कर रहा हूँ उन्हीं कमेंट्स के जो ओवरऑल प्रतिक्रिया लोगों की दिखाई थी मुझे, उन्हीं के आधार पर आपको बता रहा हूँ कि लोग क्या पसंद क्या चाहते थे आईफोन से। लोग चाहते थे कि अच्छी बैटरी लाइफ हो, स्क्रीन जो है वो काफ़ी अच्छी मिले, refresh rate, higher refresh rate उसके अंदर मिले, क्योंकि आजकल लगभग हर फ़ोन के अंदर हायर रिफ्रेश रेट हमें मिल रहे हैं। उसके अलावा अच्छी बैटरी लाइफ हो, और ऑफ कोर्स सबसे बड़ी चीज़ उसका नोच कम से कम नहीं होना चाहिए था। वहाँ इन डिस्प्ले जो कैमरा का होता वो तो एक अच्छी बात थी, उसके लिए लोग वेट कर रहे थे, बट इन डिस्प्ले अगर वो कैमरा नहीं भी दे पाते सेल्फी का तो एटलीस्ट उन्हें पंच होल कैमरा ज़रूर देना चाहिए था, क्योंकि नोच और इतनी बड़ी notch, it's very old fashion. तो ये कुछ उम्मीदें थी लोगों को एप्पल से, आईफोन जब उन्होंने लॉन्च किया उससे। बट मेरी आपसे भी कुछ उम्मीदें हैं कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक भी कर दें और अपनी कीमती सुझाव नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर लिखें। मेरी कोशिश रहती है कि आपको अनबायस्ड और आपके काम के रिव्यूज़ मैं दे पाऊँ, एग्जैक्ट रिव्यूज़ आपको दे पाऊँ। तो क्या आपको एक्सपेक्टेशन सिर्फ आईफोन से है? क्या एंड्रॉयड आपकी एक्सपेक्टेशंस पे खरा उतर रहे हैं, या आपको वहाँ पे भी कुछ चूना लगाया जा रहा है? वेल, फ्यूचर वीडियोस में मैं इसके बारे में भी बात करूंगा। तब तक आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, और वीडियो को अगर पसंद आया हो तो लाइक कर दें, अगर पसंद नहीं आया तो दो बार डिसलाइक करें। तो यहाँ तक बने रहने के लिए थैंक यू वेरी मच.